आज की जो एक एक डिजाइन है वह वन केजी केक की है तो सबसे पहले मैंने यहाँ केक को क्रीम से कोट करके लिए है उसके बाद लाइनिंग स्क्रापर से साइड में डिजाइन बना के लिए है उसके बाद मैंने यहाँ पर नूर यंटू नंबर का नोजल लिया है और रेड क इसके बाद मैंने सेम नोजल लिया है जिससे हमने रेड कलर का फ्लावर बना के लिया था उससे से अभी रेड कलर के फ्लावर्स के आगे हमें फ्लावर्स बना के लेने हैं उसके बाद फिर से रेड कलर का फ्लावर बनाना है और उसके बाद दूसरे कलर का फ्लावर बनाना है केक के उपर साइड में आधे तक हमें इसी तरह flowers बनाती जाने है इसके बाद मैंने यहाँ पर नूर 14 नमबर का nozzle लिया है जिसे के हमें केक की borderline की design बना के लिएनी है ज्यादा तर केक की border की design के लिए मैं इसी nozzle का यूज़ करती हूँ आगला जो nozzle मैंने लिया है इस पर कोई नमबर नहीं है यह local है और small nozzle है तो इसको मैंने एक piping bag में डाल दिया है और दूसरी piping bag में मैंने purple color की cream भर के लिए है और उसे half inch जितना cut करके लिया था आगे से और इसे इस nozzle वाली piping bag में डाल दिया है अब इस तरह से हमें ये design बना के लियनी है मोदक जैसी design बन के त्यार होती है इस nozzle से इसे तरफ flowers के उपर में और side में हमें ए डिजाइन बना के लियनी है अब इस purple cream वाली piping bag को इस nozzle वाली piping bag से बाहर निकालना है और दूसरी piping bag में मैंने yellow color की cream भर के लिए है अब ये nozzle वाली piping bag में ये डालनी है दूसरी color की piping bag change करने के बाद direct हमें cake के उपर design नहीं बनानी है क्यूंकि पहले color की cream इस nozzle में रहती है तो पहले थोड़ी सी cream कटोरी में निकाल लिजिए उसके बाद ही फिर cake के उपर इस तरह से design बना के लिजिए अगर आपको इस तरह से piping bag change नहीं करनी है तो आप direct nozzle वाले piping bag में भी cream भर के ये design बना सकते है इस तरह से piping bag को change करके design बनाना मुझे easy लगा तो इसलिए मैंने ये तरीका अपनाया आपको जो भी easy तरीका लगता है उसी हिसाब से आप ये design बना के लिजिए अब पहले वाली piping bag को मैंने बाहर निकाल दिया है और उसके बाद pink color की cream वाली piping bag को snozzle वाली piping bag में डाल दिया है पहले हमने जो design बना के लिए है उसकी बीच में कही कही पर जगा खाली है तो वहाँ पर हमें pink color की cream से design बना के लेनी है flowers के ऊपर में भी हमें design बनानी है और flowers के side में भी अभी हमें flowers के side में lift बना के लेनी है उसके लिए मैंने यहाँ पर piping bag में green color की cream भर के लिए है और piping bag को ultra v-shape में cut करके लिए है बिना nozzle के हम बहुत आसानी से इस तरह से lift की design बना सकते हैं अगर आपके पास lift design का nozzle है तो आप उसका use कर सकते हैं इस design बनाने के लिए हाथ को हम थोड़ा कम प्रेस करेंगे तो छोटी वाली lift बनेगी और थोड़ा ज्यादा प्रेस करेंगे तो थोड़ी बड़ी lift बनेगी तो इस तरह से मैंने flowers के side में छोटी बड़ी आकार में lips बना के लिए है अब मैंने आपर silver spray लिया है केक के ऊपर में और side में हमेशे spray करके लेना है spray करने से केक के ऊपर सुन्दर शाइन आती है अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को like, subscribe and share करना ना भूले मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार